हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूले। तो सबसे पहले क्योंकि संख्या वाले जो कि BSSC INTER LEVEL में जो कि सबसे ज़्यादा है रेवेन्यू क्लर्क की, उसकी क्या स्थिति है, तो उसकी कल भी मैंने बताया था कि आप लोग अपने स्तर से भी कंफर्म कर लिए। तो ये कंफर्म न्यूज़ है कि आपकी अनुशंसा जो है वो बिहार विभाग में हंड्रेड परसेंट पहुँच चुकी है, क्योंकि तैंतालीस सौ तिरपन पद है तो हो सकता है समय लगे और आपको नोटिस जो है अगले सप्ताह है जो कि आ सकती है, मतलब अगले सप्ताह है जो कि आपको दे दिया जाएगा कि जिला पहले सुंदर ट्रेनिंग होगी, अभी डिसीजन नहीं लिया गया कि जिला बांट दिया जाएगा वहाँ पर है जो कि क्योंकि जिला स्तरीय ये हो गया है, अभी नोटिस भी नहीं निकली है क्योंकि कैबिनेट से अप्रूव हुआ, उसके बाद कोई नोटिस विभाग में पर निकलेगी। तो ये जो है अगले सप्ताह आपका इंतज़ार है जो कि कम से कम वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का ये ख़त्म हो सकता है, अब वो अंतिम सप्ताह साबित हो सकते हैं राजस्व कर्मचारी जिनका सिलेक्शन हुआ उनके लिए। अब आते हैं कि BSSC INTER LEVEL में जो कि JOINING के लिए बहुत सारे लोग पूछ रहे थे मेडिकल कब मांगा जाएगा, लगता है कि मेडिकल लिया ही नहीं जाएगा या दहेज प्रथा, क्योंकि जब उस दौर से गुजरे ही नहीं तो लोगों को लगता है ये सब तो लगता है अब नहीं लिया जाएगा क्योंकि JOINING। तो ये आपको मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये जो है आदेश है, क्या है, बिहार कर्मचारी चयन आयोग विज्ञापन संख्या साठ साठ एक सौ चौदह प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 के आधार पर निम्न वर्गीय लिपिक के पद पर नियुक्ति के लिए अनुशंसित निम्नलिखित अभ्यर्थियों को राज्य सरकार जो कि वेतन स्तर दो, दो का मतलब क्या हो गया, वेतन जो है आपको 1800 होती है, दूसरा 1900 ग्रेड पे की है। हनुमान जीवन भत्ता, यापन भत्ता, अन्य देय भत्तों के साथ है जो कि पदस्थापित किया है, तो मतलब इनकी नियुक्त करते उनके नाम के सामने पदस्थापित कर दिया गया। और ये क्या है, निबंधन के हैं, रजिस्ट्री ऑफिस में होगा, रजिस्ट्रार के ऑफिस में होगा, जिला कार्यालय में होगा, आप देख सकते हैं। और होम डिस्ट्रिक्ट भी दिया हुआ है, कहाँ कहाँ है वो सारा लिखा रहता है। और ये टॉपर रैंकर्स हैं इसीलिए इनको दिया गया है। विजय कुमार जो है ये टॉप रैंक पर है और इनका एड्रेस दिया हुआ है। ये गोपालगंज इनका होम डिस्ट्रिक्ट है, अररिया, मतलब इनकी पदस्थापन है जो कि यहाँ पर अररिया जिला में है जो कि पोस्टिंग कर दिया गया रजिस्ट्री ऑफिस में। ये भी देख सकते हैं, इनकी पोस्टिंग जो है ये भी तय हो गई है, जिला नहीं बांटा गया। Name of district registry office, जिला नहीं रजिस्ट्री ऑफिस मतलब जिला निबंधन जो कार्यालय होता है उसी में है जो कि इनकी पोस्टिंग होगी। और ये अररिया में इनकी होगी। और उसी तरह जो कि इनका अररिया में है दूसरा, फिर पटना में है सौरभ कुमार, इनका होम डिस्ट्रिक्ट गिरिडीह झारखंड है तो इनको पटना दिया गया। भागलपुर है तो इनको मुजफ्फरपुर दिया गया है। तो इसी तरह है जो कि ये सीरियली बाय रैंकिंग और बार बार लोग आप लोग प्रमोशन, ये रैंकिंग मैं ये क्यों कहता हूँ, क्योंकि ये क्या है, निबंधन वाला जो है ये राज्य स्तरीय सेवा है। राज्य स्तरीय और जिला स्तरीय में ये अंतर होगा कि इस ज़िले में जो रैंकिंग है उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये राज्य स्तरीय सेवा का मतलब पूरे बिहार का रैंकिंग लिया जाएगा तब है जो कि प्रमोशन दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि विजय कुमार है जो कि यहाँ पर है जो कि टॉप है और अलग अलग ज़िले के हैं। तो जब भी प्रमोशन होगा सबसे पहले तो किनका होगा, तो विजय कुमार का होगा, क्योंकि ज़िला इसमें स्पेसिफाइड नहीं है कि ज़िला में क्या रहता है कि ऐसा टॉप भी रहते फिर भी नहीं होता, दूसरे ज़िले वाले दूसरे जगह हो सकता है टॉप कर जाते। तो ये रैंकिंग का फ़ायदा है, जब भी प्रमोशन मिलेगी अगर इन पर कोई आरोप नहीं बनता तो सबसे पहले विजय कुमार को मिलेगी और उसके बाद जो है इन लोगों को मिलेगी, जो पीछे जितना पीछे है उनको लेट से मिलेगी। तो ये जो है आप देख सकते हैं। और अठारह पेज है तो इसकी जो नीचे नोटिस है दहेज वाला और क्या बनाना है वो दी, दिया हुआ है, मेरा बताने का मकसद वही है। और लगभग 225 के आसपास है जो कि इनकी संख्या थी, इसीलिए जो कि ये सब डिस्ट्रिक्ट, हाँ यहाँ पर है जो कि आप देख सकते हैं, यह नियुक्ति जो है आपको अभ्यर्थियों के समर्पित शपथ पत्र एवं सत्यापन प्रपत्र के अंकित सूचनाओं के प्रथम दृष्टया सही मानकर एवं पुलिस सत्यापन प्रतिवेदन पर अनुकूल प्राप्त होने की प्रत्याशा में की जा रही है। मतलब क्या है कि आपकी पुलिस वेरिफिकेशन जो है अभी आपकी नहीं हुई, आप जो लीक कर दिए हैं कि मेरे ऊपर नहीं है, उसी आशा में है जो कि आपको किया जा रहा है। मतलब पुलिस वेरिफिकेशन आपका ज्वाइनिंग के बाद होगी। सत्यापन के क्रम में प्रतिकूल प्रतिवेदन सेवा में बिना किसी पूर्व सूचना के समाप्त कर दी जाएगी, और ये होता है। यह नियुक्ति अभ्यर्थियों द्वारा समर्पित शपथ पत्र के आधार पर शैक्षणिक एवं अन्य संगत प्रमाण पत्रों को सही मानकर इस शर्त पर की जा रही भविष्य में शैक्षणिक प्रमाण पत्र अभिलेखों संबंध में गलत सूचना पाए जाने की स्थिति में इनकी सेवा कभी भी है जो कि बिना किसी पूर्व मतलब आप जो दिए हैं वो भी डॉक्यूमेंट्स की ज्वाइनिंग के बाद सारा डी एम जिला पदाधिकारी जो भी आप डॉक्यूमेंट्स बनाए वो जाती है जिला पदाधिकारी जिस कार्यालय में वहाँ जाती है, वहाँ से वो लिख कर देते हैं कि नहीं इनके द्वारा जो, जो आपने जो फोटोकॉपी जो आप लगाते हैं वो सारी वो मिलान किया जाता है। अगर वो आपके प्रमाण पत्र सही पाया तो सही, अगर आपके उसमें छेड़छाड़ रही तो गलत, और आप पर कार्रवाई होगी और नौकरी से हटाया जाएगा और वेतन वसूली की भी कार्रवाई की जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं कि आप लोग गलत ना करें, गलत सूचना जहाँ तक संभव हो एकदम नहीं दे, क्योंकि कभी भी आपकी नौकरी, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है। उसके बाद है सभी नियुक्त निम्न वर्गीय आपसी वरीयता क्रम है जो कि बिहार कर्मचारी चयन मतलब जो रैंकिंग है उसी का नव नियुक्त निम्न वर्गीय लिपिक वेतन आदि भुगतान अभिलेखों की जांच पर मतलब वो लिखा हुआ है तीन मतलब पूरा जांच हो जाएगा तभी वेतन दिया जाएगा। योगदान के समय असैनिक शल्य चिकित्सक या मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा निर्गत स्वास्थ्य प्रमाण पत्र, यही मैं बार बार बताना सिविल सर्जन से, इसमें कहीं नहीं लिखा हुआ है कि आपके ज़िले से होनी चाहिए। आपको अगर सिविल सर्जन, ये सिविल सर्जन इसको कहा जाता है और मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी जो उसी के द्वारा अगर ये फिट कर देते हैं, घोषित कर देते हैं तो आप फिट हैं। कलर ब्लाइंडनेस है नहीं है उनसे इनको कोई लेना देना नहीं है। ये फिट मतलब ये आपका जो जॉब है उसके अनुसार अगर ये फिट है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। योगदान के समय अभ्यर्थियों को दहेज नहीं लेने देने संबंधी प्रस्तुत करना पड़ेगा। बहुत सारे लोगों को इसमें कन्फ्यूजन ये है कि क्या सबको देना है, तो ये सबको देना है, दहेज नहीं लेने, अब आप सोच रहे होंगे कि लड़कियों को नहीं होगा या महिलाओं को नहीं होगा, नहीं, लेने और देने दोनों के लिए कह रहा है, ऐसा नहीं कि लेने के लिए कह रहा, देने मतलब वो देना भी नहीं है। इसीलिए जो कि दोनों को आपने अगर शादी कर ली है तो उसमें देगा, लिखना पड़ेगा मैंने दहेज नहीं लिया है। अगर शादी करनी है तो उसमें लिखना है कि मैं दहेज नहीं लूँगा, तभी है जो कि अगर आप लिख के देंगे मैं दहेज लूँगा तो आपकी JOINING ही नहीं होगी, क्योंकि आप खुद देते हैं शपथ पत्र, इसलिए और वो नहीं देंगे तो नहीं होगी आपकी JOINING। फिर क्या है, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ आप है जो कि अभी जो नियमानुसार है उसमें एन पी एस मतलब न्यू पेंशन स्कीम के अंतर्गत आते हैं, और ये 2005 के बाद अगर आप ज्वाइन करते हैं तो ये सात दिनों के अंदर अपना योगदान, टाइम कितना दिया गया, सात दिन का समय। अगर आप नहीं करेंगे नियुक्ति पत्र पदस्थापित आने जाने कोई भत्ता दे नहीं हुआ, मतलब आपको नियुक्ति पत्र मिल गया है तो सात दिन के अंदर योगदान सुनिश्चित करेंगे। अब क्या करना पड़ेगा, जो यहाँ पर जो लोग नॉर्मल हैं कहीं जॉब में उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, जो लोग जॉब में उनके लिए परेशानी है। एनओसी, एनओसी की भी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि एनओसी से अगर आपने काउंसलिंग में एनओसी मांगा और आपने एनओसी वहाँ पर नहीं दिया तो वो नोटेड कर देता है कि एनओसी है जो कि इनके द्वारा अप्राप्त है। अब क्या करना पड़ेगा, आपको पता चला कि आप तो वहाँ लिख दिया एनओसी भी नहीं दे रहा, तो फिर क्या करना पड़ेगा, नॉर्मल रिजाइन देना पड़ेगा। नॉर्मल रिजाइन मतलब जो सिंपल रिजाइन होती है वो देना पड़ेगा। वहाँ पर जब तक आपकी एक्सेप्ट नहीं होगी तब तक है जो कि आपने, क्योंकि आपका जो है आयोग जान गया है कि आप जॉब में हैं, या तो दो ही तरीके हो सकते हैं, या तो एनओसी लेकर आइए और नहीं तो रिजाइनिंग देकर नहीं आना, एक्सेप्ट करवा कर आना, एक्सेप्टेंस का लेटर कि मैं है जो कि इनको इस्तीफा स्वीकार कर लिया हूँ और ये लीजिए डॉक्यूमेंट, तब है जो कि JOINING होगी। अब उस परिस्थिति में इन छात्रों, मान लीजिए इसी में कोई जॉब में है, तो इनको लिखित सूचना देना पड़ेगा जिस जिला में है कि मैंने जो कि इसमें एनओसी के लिए अप्लाई किया था, एनओसी और मैं मुझे जो कि रिजाइन की प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा और, और इसके लिए जो कि समय लग, जैसे ही छोड़ा जाएगा वैसे ही है जो कि मैं आपको JOINING कर दूंगा। तो ये सूचना जो है संबंधित जो जिला है वहाँ पर आपको, अगर आप सूचना नहीं देते हैं सात दिन के अंदर तो इससे पता चलता है कि आप जॉब में इंटरेस्टेड, आपको जॉब से बाहर किया जा सकता है। तो कम से कम इस सात दिन में जो खासकर एनओसी मिला हो या किसी कारणवश नहीं मिल पाया हो या जो आपको नहीं दे रहा है तो फिर नॉर्मल रिजाइन देना, तो वो जो है आप कम से कम यहाँ जो अपने रजिस्ट्री ऑफिस जो जिला है वहाँ पर सूचना दे दें, जिससे कि वो आपके इंतर जिस दिन आप ज्वाइन करेंगे नहीं देंगे तो उसका तो मीनिंग यही हुआ कि आपको सात दिन का समय दिया फिर भी आपने कोई सूचना नहीं दिया। तो ये काम है जो कि आप लोग गलती ना करें। और इससे फ़ायदा क्या है अगर नॉर्मल रिजाइन भी देते हैं तो, क्योंकि आप प्रॉपर चैनल ये हो गया कि आपका रिजिग्नेशन एक्सेप्ट हो गया, आपके प्राण नंबर वहाँ खुले थे, वो प्राण नंबर क्या हो गया, या तो वहाँ पर पेंशन दिया जाएगा फिर से जो कि नया खुल सकता है या शिफ्ट किया जा सकता है। तो दोनों कंडीशन है जो कि यहाँ पर रहेंगे। तो ये जो है आपको ये JOINING जो है ये नियुक्ति पत्र है। अब जो है ये जो देख रहे हैं लिस्ट में ये नियुक्ति पत्र है और ये टाइम, क्योंकि आज के स्पीड पोस्ट से भेजा जाएगा तो समय लगेगा जल्द JOINING, तो यही नियुक्ति पत्र। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला है उसी में सोच लेते हैं कि फिर से देखिए समय दिया गया, ऐसा नहीं कि समय नहीं दिया गया, समय दिया गया है। आप आइए, सरकारी जॉब वाले को मैंने बता दिया कि दो ही तरीके हैं। अगर आप एनओसी लेकर, अगर आपने नो किया है तो आपसे कोई पूछने वाला नहीं है, लेकिन आपने अगर काउंसलिंग में यस किया तो आपसे ज़रूर पूछा, अगर नहीं दिए तो लिखा गया है। ये प्रक्रिया है जो कि आप ज़रूर कर ले। अब आते हैं BSSC CGL का एडिट आज आने वाला है। मैं छात्रों से यही अनुरोध, हड़बड़ी में कोई काम ना करें। ऐसा नहीं कि आया लिंक आया तुरंत है जो कि भर के तुरंत अपलोड कर दिए। कुछ पहले आप पूरी तथ्यों को समझ ले। ऐसा नहीं कि लिंक आया गलत सलत भर दिए फिर गलती हो गई, पता चला कि जो सही था, कुछ लड़के क्या करेंगे जो सही था उसको भी गलत करके कुछ प्रमाण पत्र लगा। ये सब गलतियाँ ना करें, क्योंकि ये आपके जीवन के साथ जो कि बाद में मौका मिल, आयोग भले ही छोड़ देती है लेकिन ये तय नहीं कि हर बार छोड़ देगी, कुछ गलतियाँ हैं फिर भी छोड़ दे। तो आपको हर संभव अगर जो सुधार का मौका मिल रहा है वो सुधार कर ले। फिर बाद में क्या होगा, आयोग तो कहेगी कि आपको तो मैंने एक सप्ताह का जितना दिन था समय मैंने दिया, आपने क्यों नहीं किया, मैंने तो पूरी सूचना वेबसाइट पर दिया था। फिर आपका कोई भी अनुरोध हो सकता है स्वीकार ना हो। इसीलिए फ़ोटो बैकग्राउंड जो भी आता है वो आज क्लियर हो जाएगा, क्या है नहीं है। ईमेल आईडी, बहुत सारे लोग ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर के चक्कर में परेशान हैं। तो ये है जो कि शुरू में उसी समय सोचना चाहिए था। आप लोग गलती करने के बाद सोचते सारा चीज़ आयोग हमको फिर से दोबारा फॉर्म भरवा दे, ऐसा नहीं होता। आपको एक मौका दिया गया, उसका फ़ायदा उठाए और फिर से चेक कर ले। और सारे लोग जितने भी लोग फॉर्म भरें एक बार जरूर ओवर कॉन्फिडेंस में ना रहे। छात्र क्या होता है ओवर, मैं तो कभी गलत फॉर्म भरा ही नहीं हूँ, इसी चक्कर में पता चला कि कुछ गलतियाँ बाद में आप जाएंगे तो आयोग तो सीधे कहेगा आपको तो मैंने कहा था, अब मैं इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करूँ। तो इसके फ़ायदे भी हैं सुधारने का, और नुकसान यही है कि आपको दोबारा मौका नहीं दिया जाएगा, उसमें माफ़ीनामा नहीं मिले। इसीलिए आप लोग जो कि देख लें, आज लिंक आए और हर भी नंबर है, जब भी हो कहीं से देख कर सोच कर समझ कर, या सीनियर जो भी आपके आसपास हो उनसे राय लेकर ही करे। और हड़बड़ा कर नहीं कि दस बजे लिंक आया है, ग्यारह बजे जो कि मैंने स्कैन कर दिया, उसके बाद पता चला स्कैन के बाद गलती कर दिया, अब मैं क्या करूं, ये बहुत सारे करेंगे, हड़बड़ी करेंगे तो गड़बड़ी होगी। तो ये सब गलतियाँ ना करें। अब आते हैं दूसरी खबरों पर। तो क्या है, उम्र सीमा में है जो कि छूट मिलेगी, क्या है तो कर्मचारी चयन आयोग से उम्र सीमा बढ़ाए जाने बिहार के हजारों छात्रों को फायदा होगा। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह की घोषणा के बाद परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्रों को नई ऊर्जा परीक्षा की तैयारी कर रहे करीब पचास हज़ार युवाओं को इसका घोषणा के अनुसार इस बार 2022 में जिन परीक्षाओं के विज्ञापन निकाले जाएंगे उन नियुक्तियों में आयु निर्धारित करने के लिए महत्वपूर्ण तिथि है जो कि एक जनवरी 2022 है, जो कि तय करने का जो कि फैसला लिया गया है। और समान परिस्थितियों में इन नियुक्ति परीक्षाओं में आयु सीमा की गणना एक अगस्त 2022 या एक जनवरी 2023 के आयोजन के हिसाब से। दरअसल कोरोना की वजह से जो लोग फॉर्म नहीं, दो वर्ष वंचित रह गए, उनमें कई युवाओं को उम्र सीमा एसएससी परीक्षाओं को समान, उसी को ध्यान में रखते हुए जो कि ये फैसला है जो कि लिया गया है। और क्या पचास हज़ार से अधिक है जो कि युवाओं को इसमें फ़ायदा होगा। आवेदन चार दिसंबर कांस्टेबल जीडी है, ये सब जो वैकेंसी जो बची हुई है, ये उम्र सीमा मूल्य अभ्यर्थी है जो कि उत्साहित है। और पटना के हज़ारों छात्र इस वर्ष junior Hindi translation, junior senior Hindi translation के अधिसूचना जाए, इसके लिए भी आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसकी परीक्षा की संभावित तिथि है जो कि अक्टूबर में है। फिर है Delhi police C C P C A P F या इंस्पेक्टर ए एस I भर्ती जो है, जूनियर इंजीनियर की परीक्षा है, ये सब में जो कि आपको फ़ायदा मिल सकता है। एस एस सी सी जी एल की परीक्षा जो है आपको दिसंबर में होने की संभावना है। एस एस सी दो हज़ार बाईस के दस सितंबर को जारी करेगा। इसकी परीक्षा दिसंबर 2022 में जो कि होने की संभावना। साइंटिफिक असिस्टेंट I am D दो हज़ार बाईस की अधिसूचना पंद्रह सितंबर और परीक्षा दिसंबर में होगी। उसी तरह सब दिया हुआ है। ये S S F, Assam rifles, N I A, G D, ये सब का भी है जो कि आपको अधिसूचना दस दिसंबर इसके लिए उन्नीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक मतलब आने वाली परीक्षाओं में है जो कि आपको लाभ है जो कि मिलेगा। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। लोहार जाति अभ्यर्थियों को शिक्षक नियोजन में ईबीसी की सुविधा। शिक्षा विभाग ने सभी जिला नियोजन को निर्देश दिया है कि छठे चरण के माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन में लोहार जाति के अभ्यर्थी अत्यंत पिछड़ा वर्ग के तहत शामिल कार्रवाई की जाए। विभाग ने कहा कि राज्य सरकार ने लोहार अनुसूचित जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने एवं अन्य सुविधा निर्णय लिया है, जिसे सुप्रीम कोर्ट द्वारा निरस्त कर दिया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा 19 अप्रैल 2022 को लोहार जाति के राज्य अधीन अत्यंत पिछड़ा वर्ग को दे आरक्षण सभी सुविधाओं पूर्व की भांति अनुमान होने का आदेश निर्गत किया है। इसी को लेकर है जो कि ये कार्रवाई जो कि किया गया है। और आपका जो कि रिजल्ट जो आया है, जो लोग खान वाला जो है, जो लोग खान निरीक्षक का जो परीक्षा दिए थे उनके लिए जो कि रिजल्ट आया है। तो इसी के साथ है जो कि धन्यवाद।